हारी तवाही मची हुई है ख़बर है कि हजबुला के 200 ठिकानों को तबाह कर दिया गया इन ठिकानों में लॉंचर्स, एंटी टैंक, लॉंचिंग पोजिशन, मिलिटरी बिल्डिंग और हथ्यार डीपो को टारगेट किया गया वाई इस्राइली सिना के जगहर्टा जिले के आतो शेहर पर हवाई हमला किया गया, हमले में दावा किया कि 18 लोगों की मौत हुई है, चार घायल हुए हैं, इस्राइल के प्रधार मंतरी बिंजमीन नितन्याहू ने कहा कि हम हजबुलाह पर बेरहमी से हमला करना जारी रखें करना जारी झाल करना जार – झाल के उंदेर Candiет मौति स स्च्छंगर के बिंजमी आीर झाल करते हैं प्रुद्भर काल प्रुद्ट चार्थ बvéiness झाल हिस्बुल्ला का इस्राइल पर सबसे बड़ा हमला चार्ट सैनिकों की मौत से डहला इस्राइल साथ लोगों के घाल होने से हाइफा में मची हल चल नसर अल्ला मारा गया लेकिन हिस्बुल्ला जिन्दा है हिस्बुल्ला का कमर तोडने वाले अटैक के बाद इस्राइल इस मोगालते में था कि अब कम से कम हिस्बुल्ला इस्राइल के खलाफ डायरेक्ट आटैक नहीं करेगा लेकिन हिस्बुल्ला ने ऐसा करारा जवाब दिया कि इस्राइल के होश उड़ गये हैं हिस्बुल्ला ने इस्राइल पर हमला उस दिन किया जिस दिन अमेरिका ने थाड़ मिस्ट के चार सेनिकों की मौध हो गई हिस्बुल्ला ने इस्राइल पर हमला उस दिन किया जिस दिन अमेरिका ने थाड़ मिसाइल डिफेंस सिस्टम इस्राइल की सुरक्षा में तैनात करने की घोशड़ा की ये हमला किसी रॉकेट या मिसाइल से नहीं बलकि ड्रोन से किया गया ये हमला इतना सटीक था कि इसराइल को भी मानना पड़ा कि इस हमले की वज़ा से उसे भारी नुकसान उचाना पड़ा है हिस्बुल्ला के छोड़े दो जोन में से एक कोई इसराइल के एर डिफेंस सिस्टम ने इंटरसेप्ट किया यनी रोखने में सफल रहा लेकिं दूसरा ड्रोन गोलानी ब्रिगेट टेनिंग बेस पर तबाही मचाने में खाम्याब रहा दो दिनों में इसराइल के खिलाफ हिजबुल्ला का ये दूसरा हमला है जब हिजबुल्ला ने सेंटरल इसराइल के बिन्यामिना के पास एक मिलिटरी बेस पर ड्रोन से बड़ा हमला किया है इसराइली मेजिया रिपोर्ट में कहा गया है कि इसने बेस के अंदर एक डाइनिंग हॉल को निशाना बनाया था ये हमला उस वक्त हुआ जब इसराइल के सैने खाना खा रहे थे कहा जा रहा है कि जोन के आने के पहले कोई सायरा नहीं बजा था जिसे सैने को कुछ तुरक्षित होने का मौका नहीं मिला जंग की शुरुआत से ही इसराइल यू एवी के खत्रे का सामना कर रहा है बिन्यामिना मिलिटरी कैम जहां पर ड्रोन अटेक हुआ वो लेवनन की सीमा से महज 65 किलूमिटर दूरी है आईडिएफ ने अपनी शुरुआती जाच रिपोर्ट में पाया है कि ये दोनों ड्रोन समुद्र की सीमा के रास्ते इसराइल में गुसे ये दोनों ड्रोन मिरसाद थे जिने इरान में अबाबील टी भी कहा जाता है मिरसाद ड्रोन हिजबुला का आत्मगाती ड्रोन है मिरसाद एक को इरान के महज़ा 2 मौडल के डिजाइन पर बनाया गया है इसमें हिजबुला के लिए थोड़े संशोधन किया गये है ये ड्रोन 40 किलोग्राम तक विस फोटक ले जा सकता है इसके अधिक्तम गती 370 किलो मिटर प्रति घंटा है और इसकी रेंज 120 किलो मिटर तक हमला करने की है ये 3000 मीटर की उचाई तक उड़ सकता है हिजबुला अक्सर इसका इस्तेमाल इसराइली हवाई शेतर में घुसने के लिए करता है सबसे बड़ी बात ये है कि ड्रोन इसराइल के एर डिफेंस सिस्टम को चकमा देने में सफल रहा इसराइली वाई उसेना के विमानों और हेलिकॉप्टरा ने दूसरे ड्रोन का पीशा किया लेकिन ये रेडार से गाइब हो गया इसराइली सेना इसका पता नहीं लगा सकी क्योंके शायद ये जमीन के बहुत खारीब हो रहा था अदूमान है कि रेडार से गाइब हो अड्रोन और हमला करने वाला ड्रोन दूनों एक ही थे फिलहाल इसराइली सेना इसकी जाच कर रही है प्रशाओ कशות, जशन नफगाइब हैं बशलब श्लीता मपदाईी जारा है अल आरुव कोल नफगाइब हो अजब आसकी बदार क्शर एम शपखोते हैं कोल अज़ाईली बबसीस उन्हो लिटकशर अबाइट वलादकन एम बसद्डर कोई सायरन भी नहीं बजा जिसकी आवाज हमला होने के बाद हाइफा शहर की सडकों पर सुनाई पढ़ रही है लिहाजा सैनिकों को समखलने का मौका भी नहीं मिला जिस बिन्यामिर मिलिटरी बेस पर गोलानी ब्रिगेट को हिजबुला ने टार्गेट किया उसकी डिटेल भी देखिए गोलानी ब्रिगेट इसराइली पैदल सेना का ही हिस्सा है इसका गठन 28 फरवरी 1948 को हुआ था जब उपरी गलील में लेवानोनी ब्रिगेट को दो छोटे ब्रिगेट में विभाजित किया गया था ये आईडिएफ में सबसे अधिक सुसजित ग्राउंड सेना इकाईयों में से एक है इस ब्रिगेट को ग्राउंड आउपरेशन को अंजाम देने के लिए जाना जाता है 1948 के अरव इसराइली युद्ध के बाद गुलानी ब्रिगेट ने 1950 के दर्शक में कई आउपरेशनों को अंजाम दिया इसराइल पर ताज़ा हमले ने ये क्लियर कर दिया है कि इसराइल के इस दावे में सौफ इसनी सचाई निज़र नहीं आ रही है कि उसने हिजबुल्ला के सारे चौप कमांडर मार गिराए हैं और हिजबुल्ला के छेकानों पर लगातार हमले कर उसे खरीब करीब त्वस्त कर दिया है इस मेंची इसराइल में इरान की स्थरे से एक्टिव है ग्राउन जीरो से ताजा रिपोर्ट की देखी जे इरान के लिए काम करने के शक में एक पती पत्नी को तेल अविब में पकड़ा गया इनको इसरायल के बड़े अधिकारियों को जान से मारने की जिम्मदारी सौपी गई थी इनको कारों में आग लगाने का भी जिम्मा दिया गया था और कुछ हफ्ते पहले ही इनकी टेलीग्राम के जरीए भरती की गई थी हजबुला ने इसराइल के बोर्ट सिटी हाइफा को टार्गेट कर रखा है कुछ हफ्तों में सबसे ज़्यादा रॉकेट हाइफा पर ही दागे गए है दावा किया जा रहा है कि दस प्रोजेक्टाइल रेबडान की सीमा से हाइफा की तरफ दागे गए है जिनमें से ज़्यादा तर रॉकेट को इंटरसेप्ट कर लिया गया है जबकि बाकी रॉकेट खुले इलाकों में गिरे है इज़ाइल के हाइफा से आया एक चौकाने वाला वीडियो देखिए ये वीडियो हाइफा के हुलसल मारकेट का है जहां लोग काम काजब जुटे हैं लेकि तभी अचानक एक मिसाइल का चुकड़ा यहां गिरता है और ये शक्त खायल होने से बाल बाल बच जाता है हिजबुल्ला के हमले का करारा जवाब इस बिच इसराइली एर फोस ने दक्षिन लिबनान में बहुत बड़ा हमला किया है हिजबुल्ला के 200 छिकानों को तबाह कर दिया है इन शिकानों में लॉंचस, एंटी टैंक लॉंचिंग पोजिशन, मिलिटरी बिल्डिंग और हत्यार डिपो को टार्गेट किया गया है ये तस्वीर लिबनान के नवाती ही की है जहां कमर्शियल मार्केट पर भिक्षन हमला किया गया है दक्षन लिबनान के नवाती में भियानक तबाही हुई है शहर में दूर दूर तक कोई नहीं दिखाई दे रहा है सिर्फ तेज रफतार गाडिया और इस्राइल के हमलों का बारूद सड़कों पर देखा जा सकता है नवाती दक्षन लिबनान का एक बेहत अहम शहर है लेकिन अब यह शहर किसी शमशान में तबदील हो चुका है लिबनान के नवाती में जबदस्त बंबारी हुई है नियू जेटिन सावदा तारिफत इस वक्त उसी इलाके में है कैसा है नवाती का हाल आपको दिखाते हैं नवाती बहुत ही एहम शहर है साउथ बेरोत में और ये बॉर्डर के साथ का एरिया है और अभी भी उपर से जो है वो इसराइली ड्रोन गूम रहे है मैं पूरी तरह से दिखाने की कोश्च करूँगा कि क्या कुछ तबा हुआ है ये नवाती का एरिया है और नवाती एक बड़ा मार्केट है और इस मार्केट में अब हर तरफ से बरबादी हुई है यहां आप मुश्किल सही किसी शक्स को देखेंगे सारे लोग यहां से निकल चुके हैं सिर्फ कुछ रिस्क्यू आपरेशन वाले लोग है बाकिए यह आप देख सकते हैं यहां पर क्या है हाल सब कुछ यहां पर तहस नहस हो गया है गाड़ियां यह स्ट्रीट्स और यह सब तबाह हो गया है यह देखिए लिबनान का विद्धन स्थे दिख रहा है लेकिन इस राइल पर हजबुला ने जिस तरह से हमला किया है उसने सारे सवाल ठीकर दिये हैं इस इंतिजार में बेचा है कि वो इरान के खलाफ पर अटवार करेगा और आलम यह है कि इरान के प्रॉक्सी हेजबुला के हमले से ही इसराइल खुद को सुरक्षित नहीं रख पा रहा है हसलन की मौत हो चुकी है हिजबुला की भी मौत की पुष्ठी कर चुका है लेकिन हाइफा में हुई हमले की बाद अब इसराइल में हसन नस्राला का खौफ और से फैलने लगा है इसराइल में लोग पूछ रहे हैं कि हिजबुला का पूरा टैक सिस्टम तो पहले से ही खतरनाक रूप ले चुका है हाइफा टैक ने साबित कर दिया है कि इसराइल और हिजबुला का यूद दुफ़स चुका है हाइफा टैक ने बता दिया है कि ये युद्ध अब एक तरफा नहीं राख गैरंटी फूरी है कि ये जंग लंबी चलेगी हाइफा टैक ने बता दिया है कि हिजबुला सूपर अक्टिव है और उसकी ड्रोन पावर से लेकर रॉकेट वाले अटैक में कोई कमी नहीं आई है ना आएगी हाइफा में इसराइली अट्डों पर जिस तरहां हिजबुला के ड्रोन फटे वो नेतन यहू के आर्मी के लिए बहुत बड़ा जटका कहा जा रहा है हिजबुला का C3 इस वक्त इसराइल के लिए सबसे बड़ा खत्रा बन गया है C3 का मतलब 3C 3C के माइने कमांड, कंट्रोल और कमुनिकेशन यानि हाइफा अटेक ने बता दिया है कि हिजबुला का C3 बरकरार है अब सवाल उठाए कि जो लीडर्शिप और कोर्स का ओर्डर हसन नसरल्ला के वक्त मौजूद था वो अब भी जिन्दा है या ये कहें कि हसन नसरल्ला मर कर भी हिजबुला को कंट्रोल कर रहा है यही मेसेज पूरी दुनिया को जा रहा है हिजबुला को बेरूद से अब भी और्डर मिल रहा है इसमें कोई शक नहीं ना है उसकी कोई कम्मुनिकेशन लाइन टूकी है उसके हत्यारों ने अब भी इसराइल को अपने टार्गेट पर लिया हुआ है ये सब तब देखा जा रहा है जब दक्षन बेरूत को मिटाने के लिए इसराइल लगातार हमले कर रहा है दक्षन बेरूत की कोई सड़क ऐसी नहीं बची जहां पर गिरी हुई बिल्डिंग का मलबा नहीं नजर आता लिबनान में इसराइल की बंबारी से दो हजार तीन सो से ज्यादा लोग मारे जा चुके हैं जबकि घायलों की तादाद 11,000 पहुँच चुकी है पिरोत ने पिछले कुछ दिनों से जिस्तरीकी की बंबारी देखी है उससे लगता था कि दहिया इलाके से हेजबुल्ला को काफी नुकसान पहुचा है लेकिन अब हाइफा पर अटाक करके हेजबुल्ला ने बता दिया है कि वो अब भी इस युद में बराबर हमले करने की ताकत रखता है हेजबुल्ला का कोई हेड़कॉर्टर नहीं है हेजबुल्ला का कोई बड़ा कमांडर सामने नहीं है लेकिन फिर भी हेजबुल्ला के हमले इसराइल पर तेज हो रहे हैं हिजबुल्ला का मकसद साफ है और हाइफा से आने वाली तस्वीरे उसके मकसद को पूरा भी कर रही है हाइफा की सडकों पर एंबुलेंस और मिलिटरी की गाड़ियों को दोड़ता हुआ देखकर पूरा इसराइल ही नहीं अब धुनिया पूछ रही है कि हसन नसरल्ला और उनके कमांडरों को माडने के बाद भी हिजबुल्ला का नेटवर कैसे चल रहा है हलिकॉप्टर से घाइल इसराइली सेनिकों को एयर लिफ्ट करने की तस्वीर पूरी दुनिया में वाइरल हो रही है हिजबुल्ला के पास एयर पोर्स नहीं है लेकिन वो ड्रोन से हमले करके ये बताना चाहता है कि वो इसराइल को बराबर का जवाब देना चाहता है हिजबुल्ला साबित करना चाहता है कि इसराइल डक्षन लिबनान में घुसकर जो आपरेशन कर रहा है उसका जवाब वो हाइफा में दे रहा है इन दोनों तस्वीरों में एक तरफ इसराइल बहुत मजबूत नज़रा रहा है जब वो हिजबुल्ला के गड़ में जमीनी अटाक कर रहा है तो दूसरी तरफ हाइफा में उसके पूरे डिफेंस सिस्टम की पोल खुलती हुई नज़रा रही है इस बुल्ला ने दक्षणी हाइफा में गोलानी ब्रिगेट के अट्डे पर हमला किया यहां इसराइली सेना का बिन्यामीना अड़्डा है और यहां पर ड्रोन से पूरे इसराइल में हड़कम मजग गया हाइफा में इसराइल के बहुती खास मिलिटरी अड़े पर हुआ यह बहुती खतरनाक हमला रहा यह नेतन याहू की बड़ी नाकामी बताई जा रही है हाइफा में अटैक के बाद अब सवाल इसराइल के पूरे डिफेंस सिस्टम पर उफ रहा है जब हिजबुल्ला ने हाइफा पर ड्रोन लॉंच किये और इसराइली सेना के बहुती खास ठिकाने को टार्गेट बनाया लेबनान से लॉंच किये गए ड्रोन को काउंटर करने की जिम्मदारी आयरन डोम पर थी आयरन डोम की रेंड 70 किलोमिटर से ज्यादा है और हाइफा की लिबनान बॉडर से दूरी है 27 किलोमिटर यानि आयरन डोम का रडार रिडक्शन लिबनान के अंदर गहराई तक की सी बी डोन और मिसाइल को ट्रैक कर सकता है लेकिन 13 अक्तूबर को आयरन डोम फेल हो गया, वो हिजबॉल्ला के ड्रोन को ट्रैक नहीं कर पाया और हिजबॉल्ला के ड्रोन ने एजराईल के मिलिटरी ठीकानों पर ऐसा बारूद बरसाया कि सदमा तलवीव तक लगा है कोल अनिफगाईים पुनो लवते होली, अच्छन असुकीं बिलिदूर के चर एंप मिलिटरी केमप, लेजबॉन की सीमा से 50 किलोमेटर दूर है यानि हिजबॉल्ला ने 65 किलोमेटर से भी ज्यादा दूरी से एक ड्रोन अटैक किया जो सफलता पुरवक जाकर अपने निशाने पर लग गया उस दोरान उत्तरी हाइफा में तैनात आयरन डोम भी उसका पता नहीं लगा पाया तभी तो इसराइल की एर सीमा में बिना किसी रोख टोक के ये ड्रोन बिन्यामिना मिलिटरी कैम पहुंसता है और वहाँ बड़ा धमाखा कर देता है साफ है कि हजबॉल्ला के हमले के सामने इसराइल का आयरन डोम एर डिफेंस सिस्टम सोता रह गया नहीं हाइफा में अटैक से पहले साइरन बजा वहाइफा की तबकी तसमीरें हैं जब हजबॉल्ला का अटैक हो गया और फिर सेना ने अलाम बजाना शुरू किया अब सवाल है कि इसराइल ने हाइफा पर हजबॉल्ला के हमले के बाद क्या किया गजा के देर अलबलहा में क्या हुआ ये उसकी तस्वीरे हैं बहुत ही खौफनाक वीडियो है इसराइल ने अलकसा स्पताल के बाहर हमला किया है इस हमले में चार लोगों की मौत हुई है और करीब पचास लोग खायल हुए है धमाके के बाद यहां लगे कैम्प में आग लग गई और सब कुछ जनने लगा नेतन्याहू ने कहा था कि हसन नस्रल्ला के मारे जाने के बाद हिजबुल्ला कान्त हो जाएगा जो नहीं हुआ नेतन्याहू ने कहा था कि वो बेरूत को गज़ा बनाने से पीछे नहीं हटेंगे बेरूत पर हमले जारी है लेकिन हिजबुल्ला एक्टिव है नेतन्याहू ने कहा कि दक्षिन एर्णान से वो हिजबुल्ला को उखाड फेकेंगे वहाँ भी ऑपरेशन जारी है और इस्राइल के लिए गुड नियूज सुनने को नहीं मिली है एजबुल्ला और इस्राइल के लडाई सिर्फ बॉर्डर पर नहीं हो रही ये कई फ्रंट पर हो रही है और नेतन याहू के लिए बड़ी फिक्र की बात ये है कि अब ये फ्रंट इस्राइल के अंदर खुल चुका है इसमें कोई शक नहीं कि इसराइल अब बेरूत पर मंबारी का नया रिकॉर्ड बना रहा है इसराइल इस बक्त बहुत ज़ादा दवाब में है नेतन याहू इरान पर पलटवार करने की सोच रहे है लेकिन पतिन और पजेकेशियान की मीटिंग के बाद इरान से जो रिपोर्ट आ रही है वो इसराइल के लिए बुरी ख़बर कही जा रही है इनसानों की यहां कोई भी साथ नहीं है यहां कदम कदम पर मौत है आस्मान से बरस्ती मौत हिजबुल्ला सिर्फ युद में मार नहीं खा रहा इसराइल को मार भी रहा है कब्यत से मार रहा है मार इतनी बहानक है कि उसका ट्वेलर न्यूजेटीन इंडिया रिपोर्टर अरुन सेंग और वीडियो जर्नलिस्ट राकेश नेगी ने कैमरे में कैप्चर की है यह शोर सुनिये रॉकेट की रफ्तार देखिये फिर धमाके का असर खुद बखुद समझ सकेंगे कलेजा थर्रा देने वाले दृष्शब इसराइल में दिख रहे हैं इस बुल्ला के हमले को नई धार मिली है इरान भी अब खुल कर इसराइल को दहलाने जा रहा है वजए इरान को अब एक और पर मिलेगा हर हत्यार खामनेई की डिमांड पर रातो रात मिलेगी हाइपरसॉनिक मिसाइल कुछ स्पोर्स जब चाहे उसे मिल जाएगा सुपरसॉनिक आसमानी लडाका इरान को डूकलिर थ्रेट हुआ तो आटम बम कभी हो जाएगा जुबार इसराइल हो या अमेरिका इरान को अब किसी से नहीं डर इरान कभी भी इसराइल से नहीं डरा इरान ने हर बार इसराइल के हमले का जबाब दिया इरान ने बम के बदले मिसाइल से दहलाया लेकिन अमेरिका के वार जोन में आने के बाद से इरान की जमीन किसक गई थी इरान को सूपर पावर के जंगी बेड़े डरा रहे थे इरान को न्यूकलियर बमों से लोड़ीट फाइटर जेट से बचने का कोई रास्ता ही नहीं मिल रहा था मगर अब तेहरान में टेंशन जैसी कोई बात नहीं सुपरीम लीडर अलिखाम नहीं भी बेफिक्र है वज़े है मौसको से हुआ एक एलान एरान को रूस से क्या-क्या गैरंटी मिली है डीटेल वाइट हाउस तक महुँच गई है जिसके चलते करीब एक हफते से नेतन याहू से बातचीत नहीं कर रहे प्रेजिडेंट जो बाइडन ने फटाफट मीटिंग फाइनल कर लिया यानि दो होट लाइन एक्टिव है 24-7 तेहरान और मॉस्को की होट लाइन पर इसराइल के हमले से निपटने का प्लान बन चुपा है वही रूस के वार जोन में एंट्री के बाद प्रेजिडेंट बाइडन और नेतन याहू नई रणनीती बना रहे है लीडर्स की वार प्लानिंग से अलग युद्ध के मैदान में खून खराबे के लिमिट प्रॉस होती जा रही है हिजबुल्ला के रॉकेट धमा के हाइफा में हाहाकार मचा रहे है जैसे बेरूट जल रहा है ठीक वैसे ही दृष्षे इसराइल में दिखने लगे है लेकिन इसराइल के बारूदी प्रहार को जेलने की हिम्मत अब हिजबुल्ला में बची नहीं हिजबुल्ला सीस फायर सीस फायर की दाहर लगा रहा है मगर इसराइल का मकसद साफ है हिजबुल्ला हमास उती के साथ इन सब के अगोशी ताका इरान की तबाही जब कि यूद में इसराइल को भी भारी कीमत चुकानी पड़ रही है इजबुला लडा के इसराइल को घर में घुसकर दहलाने लगे है यह हाइफा सिटी का हाल है इजबुला आर्मी ने हाइफा में रॉकेट धमाके की जड़ी लगा रखी है जड़ी यूद में अचानक सब तुम मदलता गया है